हेलो एवरीवन तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आपको घेरदार प्लाजो बनाना बताएँगे दो मीटर कपड़े में। मैंने यहाँ पर दो मीटर कपड़ा ले लिया है, ये देखिएगा फ्रेंड्स, और इसको अच्छे तरीके से पहले हमें फैला लेना है, बिछा लेना है। तो यहाँ पर मैंने इसको डबल फोल्ड फैला लिया है, देखिएगा। ये मैंने इस तरीके से इसको फैलाया है, डबल है हमारा ये कपड़ा, दो मीटर है। इस तरीके से इसको मैंने फैला लेना है और उसके बाद सबसे पहले हमें इसकी ऊपर से बेल्ट के लिए कपड़े को निशान लगा करके अलग रख लेना है। इसमें से कटिंग नहीं करना, लेकिन निशान लगा के आपको दिखा देती हूँ मैं। ये देखिएगा, इस तरीके से मैंने यहाँ पर दो इंच पर निशान लगा दिया। आपको जितनी भी बेल्ट रखनी है ऊपर की जितनी आपकी लास्टिक है उस हिसाब से ऊपर आप इसके कपड़ा छोड़ सकते हो। और इसे छोड़ने के बाद अब हम लंबाई का नाप लेंगे। जितनी भी आपके प्लाजो की लंबाई है आप उसका नाप ले लीजिए। यहाँ पर मैंने थर्टी फाइव ले ली है लंबाई और नीचे हमें मोड़ने के लिए भी देखिएगा, फोल्ड करने के लिए भी कपड़ा बच गया है। तो हमारा ऊपर और नीचे कपड़ा पूरा बराबर है। तो हमें सारा कपड़ा लेना है इसका लंबाई में जितना भी है पूरा कपड़ा लेंगे हम। तो दो इंच हमारा ऊपर निकल जाएगा और करीब डेढ़ इंच हमारा नीचे मोहरी में निकल जाएगा। तो हमारी लंबाई पूरी थी। अब हम कमर का नाप लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें कमर का नाप लेना होता है, जो हमारा हिप साइज़ होता है ना, उसका चौथा हिस्सा लेना होता है। हिप साइज़ हमारा चालीस है तो उसका चौथा हिस्सा हमने दस लिया है और दो इंच उसमें हमें एक्स्ट्रा लेना होता है। आपका कोई भी हिप साइज़ हो, आपको फ्रेंड्स उसमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना होगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मैंने बारह इंच पर निशान लगा दिया है। अब बारह इंच पर भी बारह इंच पर हम इस तरफ़ भी लगा देंगे निशान। उस कोने पे लगाया था बारह पर और बारह पर ही हम इस वाले कोने पर निशान लगाएँगे, क्योंकि दो इंच हम अब इस तरह इस इस तरफ़ हम दो इंच एक्स्ट्रा ले लेते हैं और दो इंच ही हमने उस तरफ़ भी एक्स्ट्रा लिया था। तो हमारा बारह बारह इंच इस हो गया दोनों तरफ़। ये देखिए अब ये वाला निशान अब हमें इस वाले निशान पे मिला देना है इस तरीके से। तो फ्रेंड्स ये निशान हमारे ऐसे होते हैं जैसे जो हमारे चार कली वाले जो पेटीकोट में लगाए जाते हैं ना निशान, बिल्कुल वैसे ही ये निशान लगाए जाते हैं। ये देखिएगा, अब इधर से हम इंची टेप को रखेंगे इस इस निशान से और दूसरे वाले निशान पर यहाँ पर हमें ये रखना है इंची टेप और इसमें निशान लगा देना है। ये मैंने निशान लगा दिया है, अब इसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो बिल्कुल इसका तरीका चार कली वाले पेटीकोट की तरह ही है अभी तक। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, आपको ये बस यही ध्यान रखना है और इसकी कटिंग कर लेंगे हम। और यहाँ पर ये देखिएगा, कटिंग करने के बाद अभी आगे हम आपको बताते हैं, ये मैंने कटिंग कर दी है। तो अभी हम क्या करेंगे, दूसरा वाला जो हमारा पर्त है इसके ऊपर रखेंगे हम उसे। इसके ऊपर हमें कैसे रखना है, सीधा वाला हिस्सा सीधे की तरफ आना चाहिए और जो हमारा आड़ा वाला जो हिस्सा है तिरछा वाला, वो तिरछे की तरफ आना चाहिए। आपको ये बहुत अच्छे से ध्यान रख लेना है। ये देखिएगा इस तरीके से तिरछा तिरछे में और सीधा वाला हिस्सा बिल्कुल सीधे में ये आ गया। तो ये सीधा वाला जो हिस्सा है यहाँ से हमें बनाना है आसन वाला हिस्सा।
जो हमारा क्रोच एरिया वाला जो हिस्सा होता है ना, वो हमारा सीधे की तरफ़ से आएगा, बस आपको ये ध्यान रखना है इसमें। तो यहाँ से ये ऊपर मैंने जो हमारा बेल्ट का था, उसको मैंने पूरा सीधा कर दिया है निशान को। अब उसको छोड़ते हुए हम क्रॉच एरिया का निशान लगाएँगे, जो हमारा आसन का हिस्सा रहेगा, उसे छोड़ के लगाएँगे। तो आपका जो भी नाप आ रहा हो, आपका चौदह है या पंद्रह है या बारह है, आपका जो भी निशान है, वहाँ पर आप आसन का निशान लगा दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने बेल्ट को छोड़ने के बाद हमारा बारह इंच आ रहा था, मैंने लगा दिया है निशान और दो इंच मैंने अंदर की तरफ़ को ये निशान लगाया है, इस तरीके से, ये देखिए। अब ऊपर से हम इसको ऐसे करके तिरछा करेंगे इंची टेप को और ये निशान लगा देंगे। तो ये हमारा क्रॉच एरिया वाला निशान हो गया है फ्रेंड्स और इसके बीच में इस तरीके से एक इंच का निशान लगा के इसमें गुलाई का शेप दे देना है। तो ये हो गया हमारा आसन का निशान। अब इसकी हम कटिंग कर देंगे। जैसे मैंने निशान लगाया है, बिल्कुल ऐसे ही इसकी कटिंग कर देनी है। मैंने इसकी कटिंग कर दी है, ये देखिएगा। और फ्रेंड्स, आप चाहो तो इसमें म्यानी भी लगा सकते हो, लेकिन ज़रूरत नहीं पड़ेगी, काफ़ी लूज है ये। और अब हम नीचे से भी थोड़ी सी इसकी कटिंग करेंगे। जो हमारा तिरछा वाला जो हिस्सा था, ये वाला, ये देखिएगा, यहाँ से हमें कटिंग करनी होगी। बस यही ध्यान रखना है आपको। यहाँ से सिर्फ़ ये इस तरीके से कटिंग करनी होगी, इंची टेप से नाप करके इस तरीके से कटिंग कर लीजिए। अगर आपकी, आप इसकी कटिंग नहीं करोगे फ्रेंड्स तो ये कोना हमारा लटकने लगेगा। मोहरी से जब इसे हम पहनेंगे तो मोहरी की तरफ़ से एक कोना हमारा लटक जाएगा। तो इसलिए एक इस तरफ़ से आपको कटिंग करनी है। तो हमारे प्लाजो की कटिंग हो गई है, देखिएगा कुछ इस तरीके से हमारा प्लाजो है। अब हम आपको इसकी सिलाई करके दिखा देते हैं। तो एक हिस्से को अभी हम अलग हटा देंगे, एक ये देखिएगा, और ये जो हमारा एक हिस्सा है इसमें अब हम सिलाई लगाएँगे इसके आसन में। इस तरीके से सिलाई लगा देनी है हमको, ये देखिएगा। और सिलाई लगाने के बाद ये देखिएगा कुछ इस तरीके से हमारा ये बैठेगा प्लाजो। और ये देखिए ऐसे मैंने इसमें सिलाई लगा दी है। और अभी आपको क्या करना है फ्रेंड्स, ये जो हमारा हमने जो सिलाई लगाई है ना इसमें, यहाँ आपको इसके ऊपर एक सिलाई और लगा देनी है। इससे बहुत अच्छी फिनिशिंग आ जाती है और जो भी हमारा मार्जिन होता है ना उल्टी तरफ़, वो भी दब जाता है। ये देखिए, ये दब गया ना मार्जिन इधर, तो ऐसे ही आपको सिलाई लगा देनी है। दूसरा वाला जो हमारा परत होगा उसमें भी आपको बिल्कुल ऐसे ही सिलाई लगानी है। इसके आसन में पहले सिलाई लगानी है, फिर ऊपर से इसके एक और सिलाई लगा देनी है आधे पैर की। तो मैंने सिलाई लगा दी है, ये देखिएगा। अब एक परत को मैंने बिछा लिया, दूसरे वाले परत को इसके ऊपर रख देंगे हम। इस तरीके से अच्छे से सेट करके इसके ऊपर इसको रखना है, सीधे में सीधा मिला करके रखना है। और अब इसके साइड में सिलाई लगानी है। ये साइड में इस तरीके से, चाहे तो आप मोहरी की तरफ़ से सिलाई ऊपर की तरफ़ ले आइए, चाहे ऊपर से नीचे की तरफ़ सिलाई लगा लीजिए। और इस तरफ़ भी आपको बिल्कुल ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है, ये देखिएगा इस तरीके से।
आपको दोनों तरफ़ इसी तरीके से सिलाई लगा करके तैयार कर लेना है प्लाजो को। तो मैं इसमें सिलाई लगाने के बाद आपको दिखा देती हूँ। मैंने सिलाई लगा दी है और सिलाई लगाने के बाद अब हम इसकी ऊपर की बेल्ट को फोल्ड करेंगे। आपकी जितनी भी एक्स्ट्रा थी ऊपर को लंबाई आपने जितनी एक्स्ट्रा रखी थी आप उसे उतना फोल्ड कर दीजिएगा। इस तरीके से ये देखिएगा, जितनी भी आपने लंबाई एक्स्ट्रा रखी थी, डेढ़ इंच, दो, ढाई जितनी भी थी आप उसको फोल्ड कर लीजिए। अगर आपका कपड़ा कम बैठ रहा है, लंबाई कम है तो आप बेल्ट में जोड़ भी लगा सकते हो। इस तरीके से एक पट्टी कट कट कर लीजिए पूरे में और इसको फोल्ड कर दीजिए उल्टी तरफ़। तो ये भी बहुत अच्छे से फिनिशिंग से जुड़ जाती है। तो मैंने इसे फोल्ड कर दिया है, ये देखिएगा, कुछ इस तरीके से थोड़ा सा इसे खुला रखा है लास्टिक डालने के लिए। तो ये हमारा बहुत फिनिशिंग के साथ ऊपर से फोल्ड हो गया है। और लास्टिक हमको यहाँ पर ये देखिएगा, ये जो जितनी हमारी कमर है ना, उससे कम से कम पाँच या छः इंच कम रखनी है लास्टिक आपको। तो एकदम से परफेक्ट बैठेगी। तो मैंने इसको कटिंग कर लिया है और अब इसे हम एक पिन की सहायता से इसके अंदर डाल देंगे। डालने के बाद और इसमें सिलाई लगा देंगे हम। तो फ्रेंड्स, बहुत ही आसान तरीके से हमारा ये plazo cutting होके सिलाई हो जाती है। बहुत ही सरल सा तरीका है, लेकिन बहुत घेरदार और बहुत ही प्यारा सा प्लाजो बन के तैयार होता है। तो यहाँ पर ये देखिए, जो भी हमारा खुला वाला जो हिस्सा था, उसको हम सिल देंगे। मैंने उसे सिल दिया है और लास्टिक हमारी, ये देखिएगा, बहुत ही फिनिशिंग के साथ इसमें डल चुकी है। अभी आपको क्या करना है, इसके बीच सेंटर में एक सिलाई लगानी है। इस तरीके से आपको बहुत ही ध्यान से फिनिशिंग के साथ एक सिलाई इसके बीच सेंटर में लगानी है इलास्टिक को खींचते हुए। मैंने सिलाई लगा दी है, ये देखिएगा। तो अब हमारी इलास्टिक इसमें अच्छे से सेट हो गई है, ये देखिए। अच्छे से इसको सेट कर देना है, ये देखिएगा इस तरीके से। तो आपको बीच सेंटर में एक सिलाई ज़रूर लगानी है। तो अब बारी आती है नीचे से मोहरी को फोल्ड करने की। तो मोहरी भी आपको इतनी ही फोल्ड करनी है जितनी आपने लंबाई एक्स्ट्रा ली थी, डेढ़ इंच, एक इंच, आधा इंच जो भी, इतनी फोल्ड कर लीजिए। और आप इसमें ये देखिएगा मैंने निशान लगा दिया जितनी मैंने एक्स्ट्रा रखी थी नीचे मोहरी मोड़ने के लिए। और आप इसमें कोई लेस भी लगा सकते हो, गोटा पट्टी वाली लेस भी लगा सकते हो आप इसमें। तो मैं इसमें लगा दूँगी फ्रेंड्स। और ये देखिएगा कुछ इस तरीके से भी आप ये लगा सकते हो। ये समोसा लेस बोलते हैं इसको, इसे भी लगा सकते हो, बहुत ही प्यारी लगती है। तो मैं इसमें दो तरह की लेस लगा करके आपको दिखाऊँगी फ्रेंड्स। इस तरीके से आप पूरे में एक लाइन, दो लाइन जितनी भी लगाना चाहो लगा सकते हो। और इसके बाद फिर आपको क्या करना है, ये बस आसन की तरफ़ से ये सिलाई लगानी है। ये इस मोहरी से लेके और इस मोहरी तक सिलाई लगानी है। इसे सिलने के बाद मैं आपको अब दिखाती हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ पर ये रहा हमारा प्लाजो, सिल करके हो गया है बिल्कुल तैयार। तो इसकी मोहरी ये थी फ्रेंड्स, मैंने इसमें गोटा पट्टी वाली लेस लगा दी है और ये समोसा लेस लगा दी है। तो बिल्कुल इसका लुक ऐसा आया है फ्रेंड्स, जैसे कि हमारे मार्केट वाले जो प्लाजो होते हैं, बिल्कुल वैसा लुक इसका आ गया है। तो इसका जो कुर्ता है फ्रेंड्स, वो भी काफ़ी हैवी कढ़ाई वाला है तो उसमें भी इसी तरीके का वर्क दिया है तो इसलिए मैंने इसके प्लाजो में ये लेस लगाई है तो काफ़ी हैवी हमारा प्लाजो हो गया है फ्रेंड्स। और कितने आसान तरीके से हमारा प्लाजो बन कर के तैयार हो गया है, देखिएगा। और बहुत ही घेरदार हमारा प्लाजो बन कर के तैयार हुआ है। उम्मीद है फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ये कटिंग की और सिलाई की वीडियो आपको समझ भी आई होगी फ्रेंड्स। अगर आपको ये वीडियो ज़रा भी समझ आई है फ्रेंड्स तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। इसी तरीके की काफ़ी सारी वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है फ्रेंड्स, आप उन्हें भी देख सकते हो। और इसके बाद कुर्ते की वीडियो आएगी, आप उसे भी ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, नए हो तो चैनल।